अगर आप हैश्टेक को यूज़ करके यूट्यूब चैनल या यूट्यूब वीडियो के उपर व्यूज लाना चाते हैं या सीखना चाते हैं कि हैश्टेक को किस तरह से एड़ किया जाता है योट्यूब वीडियो के टाइटल के अबव साइट यानि के टाइटल के उपर वाली साइट या डिस्क्रिप्शन के अंदर तो ये वीडियो आप ही के लिए है इस वीडियो को पूरा देखें असलाम अलेकुम मैं हूँ उमैश वीडियो को शुरू करते हैं अच्छा तो सबसे पहले आपको मैं हैस्टेक दिखा दूँ कहां पे शो होते हैं चीक है और उसके लिए अपनी ही एक वीडियो पर मैं क्लिक कर लेता हूँ इसको पास कर लेते हैं अब यहां पर देख सकते हैं यह टाइटल है वीडियो का और उसके उपर ब्लू कलर में जो शो हो रहे है इसको हैस्टेक कहते हैं अब यह वीडियो के अंदर एड कैसे करते हैं आपने सिंपल करना कहा है चैनल के उपर क्लिक करें और यूटूब इस वीडियो के बाद आपने जो दूसरा option है content का इस पर क्लिक करना है जिस वीडियो में आपने hashtag add करने है उसकी details पर क्लिक कर दें ठीक है यह पहला option details का है इस पर क्लिक कर दें अब इस पर आपने title वाले box को छोड़के description वाले box के नीचे आ जाना है ठीक है shift plus three ठीक है यह hashtag आगया है इसके आगया आपने लिख देना है जो भी आप word यूज़ करना चाहते जैसे account एक चीज़ याद रखे कि इसमें space डाल के आप कुछ भी नहीं लिख सकते यह hashtag count नहीं होगा ठीक है तो जो भी आपने लिखना है एक ही word हो अगर दो word है तो आपने कठा कर देना है जैसे account facebook ठीक है ऐसे आपने लिख देना है तो screen keyboard के ज़रे भी मापको एक बर दिखा दूँ यह देखे आपने shift plus hash इसको दुबाना है और उसके बाद अपना word लिखते ना इसमें space ना इंटर करें ठीक है अब यहाँ पर आपने अपना hashtag इंटर कर दिया है अब simple save पर क्लिक कर दें और यह save हो जोगा चलिए वीडियो पर चलते देखते हैं कि यह add हुआ है कि नहीं हुआ है इसको pass कर लेते हैं अब यहाँ पर देख सकते हैं कि पहले दो hashtag थे अभी three है एक दो तीन ठीक है अब यहाँ पर देख सकते हैं एक दो तीन इस तरह से आप description और channel के जो वीडियो है उसके title के उपर वाले साइट पर भी आप hashtag add कर सकते हैं यह तो हो गया उनके लिए जिनके लिए वीडियो पहले यह upload है उसको edit किस तरह से करने है hashtag किस तरह से add करने है और जो मेरे भाई वीडियो upload कर रहे होंगे ठीक है new वीडियो होगी तो उसके description box में भी आपने इसी तरह hashtag iter कर देने है description लिखने के बाद या उसके center में ही ठीक है तो इस तरह से आप बरी असानी से hashtag add कर सकते हैं और views gain कर सकते हैं YouTube की वीडियो के लिए और चैनल के लिए भी तो उमेद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो चैनल को subscribe कर ले मजीद इस तरह की व कर दो